चार्वाक के शब्दों में जब तक जियो मौत से जियो, कर्ज लेके घी पियो, कुछ ऐसी विचारधारा आर्थिक अपराध से जुड़े हुए अपराधियों की होती है, जिनकी अनुचित गतिविधियां राष्ट्र की छवि और अर्थव्यवस्था को धूमिल करती हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं IAS First और इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक 2018 के संदर्भ में। इस विधेयक के उन सभी आयामों को छूते हुए हम आगे बढ़ेंगे जो हमारी परीक्षा की दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि आज हमारी चर्चा का दायरा किन बिंदुओं से होता हुआ आगे बढ़ेगा। इस वीडियो में आज हम सबसे पहले चर्चा करेंगे ऐसे किसी विधेयक की आवश्यकता क्यों है, इसके मापदंड क्या होंगे, धारा उनचास एक क्या कहता है, धारा दस क्या है, धारा चार में क्या कहा गया है और इस विधेयक में अपील संबंधी प्रावधान क्या है। तो चलिए देख लेते हैं हमें ऐसे किसी विधेयक की आवश्यकता क्यों है। तो कहा गया है कि इसमें सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है, समस्या से पूरी तरह से निपटने के लिए हमारे पास अभी पर्याप्त दीवानी और फौजदारी प्रावधान नहीं है। इन्हीं लूप होल्स का फायदा उठाकर आर्थिक अपराधी विदेश भाग जाते हैं और जब प्रत्यार्पण की बात आती है तो वह प्रक्रिया बहुत ही बोझिल और उबाऊ होती है। इसका अनुभव हमने बार-बार ललित modi, nirav modi, मेहुल choksi और Vijay malya के मामले में किया हुआ है। साथ ही यह नया विधेयक सरकार को संपत्ति जब्त करने तथा उनकी बिक्री से मिली हुई रकम को ऋणदाताओं को देने का भी अधिकार प्रदान करेगा। साथ ही भ्रष्टाचार से जुड़े मामले में दोषी साबित हुए बगैर संपत्ति जब्त करने का अधिकार भी, जो भी यूएन के यू जो कि यूएन भी कहता है कि ऐसा किया जा सकता है, यह युक्ति सम्मत है। तो अगला डिस्कशन का अगला बिंदु है कि इसके मापदंड क्या होंगे। तो इसमें कहा गया है कि ऐसा कोई भी अपराध जिसका मूल्य 100 करोड़ या उससे अधिक होगा उस पर इस विधेयक के प्रावधान लागू होंगे। इसमें कहा गया है कि ऐसा व्यक्ति जिसके विरुद्ध भारत की किसी अदालत ने अनुसूचित अपराध के सिलसिले में गिरफ्तारी का वारंट जारी किया हो, जो कि, तो इसमें दो सिचुएशन बताई गई है, जिसमें पहला कहा गया है कि ऐसा किसी कोई व्यक्ति जो कि फौजदारी मुकदमे से बचने के लिए भारत छोड़कर विदेश भाग चुका है, और वहीं दूसरी बात कही गई है कि ऐसा कोई व्यक्ति जो विदेश में है पर फौजदारी मुकदमे से बचने के लिए वह भारत नहीं लौटना चाहता। तो ऐसी दो सिचुएशन में इन इन दो तरह के व्यक्तियों के विरुद्ध ऐसे भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक के तहत कार्यवाही की जा सकती है। तो चलिए देख लेते हैं कि धारा उनचास ए के संदर्भ में क्या। धनशोधन निवारण अधिनियम 2002 की धारा उनचास एक के तहत यह प्रावधान किया गया है कि निदेशक या और या उपनिदेशक, डायरेक्टर या डेप्यूटी डायरेक्टर रैंक का ऑफिसर एक आवेदन करेगा और उस आवेदन में उसे क्या-क्या जानकारियाँ देनी होंगी उसकी एक सूची है। तो चलिए देख लेते हैं। उसमें पहली बात कही गई है कि उस अपराधी को भगोड़ा मानने का जो कारण है वह बताना होगा, साथ ही वह अभी किस देश में है, किस स्थान पर है, उसके ठिकाने के बारे में जानकारी देनी होगी।
संपत्ति जिसकी जब्ती करनी है या जिसकी जब्ती का अधिकार मांगा जा रहा है उसकी सूची एक देनी होगी। उसकी जो बेनामी संपत्ति है या जो विदेशी संपत्ति है उसकी सूची देनी होगी और उन संपत्तियों में कौन है जिसका हित जुड़ा हुआ है, तो जिनका हित है उनकी भी एक सूची देनी होगी। तो ये सारी बात कही गई है धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 के धारा उनचास एक के तहत। तो चलिए देख लेते हैं कि धारा 10 में क्या कहा गया है। तो यह जो भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक है 2018 वाला, उसकी धारा 10 कहती है कि इसमें विशेष अदालतों का प्रावधान किया गया है। तो जिसमें नोटिस जारी किया जाएगा, जिसमें छः सप्ताह के भीतर जो अपराधी है उसे उपस्थित होना होगा। अगर वह अपराधी छः सप्ताह के भीतर उपस्थित हो जाता है तो उस पर कार्यवाही जो है वो स्थगित कर दी जाएगी और जो प्रावधान होंगे उनके अगेंस्ट उनके साथ उस पर कार्यवाही की जाएगी। परंतु यदि वह छः वीक्स के अंदर उपस्थित नहीं होता है तो उसकी जो संपत्ति है उसकी कुर्की कर दी जाएगी। वहीं इस विधेयक की धारा चार में कहा गया है कि अधिकारी को अधिकार होगा कुर्की के बाद तीस दिन के भीतर अदालत में आवेदन दाखिल करेगी। यदि वह दोषी सिद्ध नहीं होता है तो उसकी संपत्ति उसे लौटा दी जाएगी। साथ ही अधिकारी के पास दीवानी अदालतों जैसे अधिकार होंगे, वह कहीं भी जा सकता है, जांच कर सकता है, जांच के लिए पेपर प्रेजेंट करने को कह सकता है, कॉपी पेपर्स की कॉपी ले सकता है या किसी को भी उपस्थित होने का आदेश दे सकता है। भगोड़ा घोषित करने पर जो संपत्ति होगी वह केंद्र सरकार के अधीन हो जाएगी और उसका प्रबंधन और प्रशासन ज्वाइंट सचिव से नीचे का अधिकारी नहीं प्रबंधन कर सकता है। नब्बे दिनों तक संपत्ति का निपटारा नहीं किया जाएगा। साथ ही इसके बाद ये जो नब्बे दिनों वाला प्रावधान है वह अपील दायर करने का टाइम दिया जाए इसलिए किया गया है। तो जहाँ तक अपील संबंधी प्रावधान है इसमें कहा गया है कि तीस दिनों के भीतर उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। विशेष परिस्थितियों में इसके बाद भी अपील कर सकता है, पर कोई नब्बे दिनों के बाद अपील नहीं करे, नहीं कर पाएगा। तो यह सारे प्रावधान थे भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक 2018 के संदर्भ में, जो निश्चित रूप से आर्थिक अपराधियों और आर्थिक अपराध से निपटने में कारगर साबित होंगे। तो यह था हमारा आज का डिस्कशन। अगर किसी भी पल यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। तो चलिए दिन मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ।